नमस्कार। टीएमसी सांसद महुआ मोइत्रा चारों तरफ से घिर गई। उनके लिए बचाव का कोई रास्ता नहीं। जब उन्होंने देखा बचाव का अब कोई रास्ता नहीं है, जितने इस इस पूरे प्रकरण में जितने किरदार हैं, सब एक ही भाषा बोल रहे हैं, एक ही बात बोल रहे हैं। महुआ मोइत्रा ने अपना लोकसभा का लॉगिन और पासवर्ड शेयर किया दर्शन हीरानंदानी से और उसके अलावा उनसे गिफ्ट लिए, फेवर लिया। ये दो बात, दो आरोप जो है उन पर लगाए जा रहे हैं, उन दोनों को एक तरह से महुआ मोइत्रा ने खुद स्वीकार कर लिया। अब देखिए क्या हुआ था, जिस तरह से निशिकांत दुबे ने और जय अनंत देहाद्रई ने आरोप लगाया था, उसके बाद से महुआ मोइत्रा ने एक बार भी ये, एक बार भी ये नहीं कहा था कि उन्होंने लॉगिन पासवर्ड शेयर नहीं किया। अब वो कुतर्क पर उतर आई। वो कह रही हैं कि जो है बाकी लोग भी करते हैं, शेयर करते हैं, और उसके अलावा उनका कहना है कि एनआईसी अगर अगर कुछ ऐसा था तो एनआईसी को एतराज़ करना चाहिए था। एनआईसी ने के की गाइडलाइंस में कहीं नहीं है कि आप ऐसा नहीं कर सकते। सारे सांसदों को लॉगिन पासवर्ड देते समय एनआईसी एक फॉर्म भरवाती है, उसमें बड़े स्पष्ट निर्देश है कि अगर आपका लॉगिन पासवर्ड कोई और इस्तेमाल कर रहा है, दूसरा भी यूज़र है, तो उसकी सूचना आपको एनआईसी को देनी पड़ेगी, नहीं तो ये नेशनल सिक्योरिटी के लिए खतरा हो सकता है। जाहिर है कि महुआ मोइत्रा ने ऐसा नहीं किया। अब वो कह रही हैं कि सब लोग करते हैं, मैं भी, मैंने भी किया, तो उन्होंने ये मान लिया कि उन्होंने दर्शन दर्शन हीरानंदानी को अपना लॉगिन पासवर्ड दिया। उनके पास कोई ऑप्शन नहीं था। दो चीज़ें हो गई थी। एक तो दर्शन देसाई ने खुद स्वीकार कर लिया कि उनको महुआ मोइत्रा ने लॉगिन पासवर्ड दिया था और उससे उन्होंने सवाल पोस्ट किए थे और उन्होंने इसको एक्सेस किया इस साइट को दुबई से। वो दुबई में ही रहते हैं तो जाहिर है वहीं से एक्सेस करते। और ये भी पता चल गया कि जब दुबई में जिस समय उन्होंने एक्सेस किया इस लॉगिन पासवर्ड से लोकसभा की वेबसाइट को, उस समय महुआ मोइत्रा देश में थी, मतलब भारत में थी। दूसरी बात, एनआईसी की रिपोर्ट से ये पता चल जाएगा कि उस समय उस समय जो है कहाँ से लॉगिन हुआ था, किसने किया, कौन सा जो है उसका आईपी एड्रेस क्या है, ये सब पता चल जाएगा। उन, उन, उनको पता चल गया कि अब इसमें बचाव मुश्किल है, तो उन्होंने दूसरा तर्क ले लिया। उन्होंने मान लिया कि जो है मैंने शेयर किया था, लेकिन कहा कि जो उन्होंने सवाल डाले वो मेरे सवाल थे। सवाल यह है कि आपके सवाल दर, दर्शन हीरानंदानी को डालने की वेबसाइट पर क्या ज़रूरत है? आपका कोई सहायक होता जो आपको लोकसभा सदस्य के नाते मिलता है उसने डाला होता तब भी एक बार बात समझ में आती कि आपने उसको फ़ोन पर कहा कि भाई ये सवाल मेरी ओर से, मेरी ओर से डाल दो, ये लॉगिन है, ये पासवर्ड है, ये बात तो समझ में आती। लेकिन दर्शन हीरानंदानी जो अडानी के बिजनेस राइवल हैं, वो अगर अडानी के बारे में सवाल पूछ रहे हैं एक सांसद की ओर से, तो ये इतना सिंपल मामला नहीं है, ये सीधे सीधे ब्रीच ऑफ प्रिविलेज का मामला बनता है। इसी पर महुआ मोइत्रा की सदस्यता जा सकती है। दूसरा आरोप कि उन्होंने फेवर लिया, उन्होंने पैसा लिया, उन्होंने गिफ्ट्स लिए और अपना जो सरकारी मकान है उसके रिनोवेशन का काम उन्होंने दर्शन हीरानंदानी से करवाया। अब उन्होंने पैसा लेने से तो इनकार कर दिया है, लेकिन गिफ्ट लेना स्वीकार कर लिया है। लेकिन गिफ्ट में कहा है कि उन्होंने बस जो है कुछ लिपस्टिक और जो है मेकअप का दूसरा सामान लिया, इसके अलावा कोई गिफ्ट नहीं लिया। अब ये बात तो दर्शन हीरानंदानी और महुआ मोइत्रा के बीच में आ जाएगी। अगर दर्शन हीरानंदानी ने दिया तो, और कहा जा रहा है कि उन्होंने दुबई की ड्यूटी फ्री शॉप से ख़रीदा और एक बड़ी मशहूर जो है, मशहूर ब्रांड है कॉस्मेटिक्स का, उससे ख़रीदा, तो उन्होंने दिया होगा, भारत आ रहे थे तब लेकर आए। मतलब ये ये सब जांच की बातें हैं, जांच एजेंसियां इसके बारे में इस्टेब्लिश करेंगी कि ये बनता है या नहीं। दूसरा मामला है उनके सरकारी बंगले का, सरकारी मकान का रेनोवेशन। महुआ मोइत्रा ने अब इतना मान लिया है कि उन्होंने दर्शन हीरानंदानी से कहा था कि अपने आर्किटेक्ट से एक डिज़ाइन भिजवा दीजिए कि कैसे ये दरवाजे और खिड़कियों को रीडिज़ाइन किया जाए कि ज़्यादा रोशनी आ सके। और उन्होंने दिखाया कि ये देखिए उनके जो आर्किटेक्ट है उनका ये ये जो आया था, ड्राइंग आई थी, वो दिखा दिया। लेकिन सवाल यह है कि उसमें जो सामान लगा उसका भुगतान किसने किया, पैसा किसने दिया? क्योंकि आजकल रेनोवेशन का मतलब शीश महल याद आता है, पचपन छप्पन करोड़ लग चुके हैं, तो उनके कि, उनके मकान के रेनोवेशन में कितना लगा? हम कहते हैं पाँच करोड़ ही लगा, पाँच लाख ही लगा, जो भी लगा। अगर महुआ मोइत्रा ने अपने अकाउंट से पैसा नहीं दिया है एक, या सांसदों के जो सरकारी मकान है उनका रेनोवेशन का काम सीपीडब्ल्यूडी करती है, अगर उसने नहीं किया है, जो फ्लोरिंग है, जो वुडवर्क है, जो बाथरूम की फिटिंग्स हैं, जो बाथरूम बना है, अगर वो सीपीडब्ल्यूडी ने वो काम नहीं किया है तो किसने किया है, उसका पैसा किसने दिया है? तो ये ये मामला ऐसा है कि इसमें साबित करने में, इसके सबूत जुटाने में कोई मुश्किल नहीं होगी, क्योंकि जिस जिस पर आरोप है कि उसने ये सब किया दिया, वो सहयोग करने को तैयार है। तो दर्शन हीरानंदानी ने अगर इन सब चीज़ों का भुगतान किया है, मतलब या तो अपने पर्सनल अकाउंट से या कंपनी के अकाउंट से, तो उसका उनके पास सबूत होगा और वो सबूत महुआ मोइत्रा को दोषी ठहराने के लिए काफ़ी होगा। तो महुआ मोइत्रा चारों तरफ से घिर चुकी हैं, कोई उनकी मदद के लिए नहीं आ रहा है। शुरू में कांग्रेसी बढ़ चढ़ कर उनके, उनकी मदद के लिए सामने आ रहे थे, लेकिन ममता बनर्जी की चुप्पी देखकर वो भी जो है सन्नाटे में आ गए हैं। ममता बनर्जी और टीएमसी ने अभी तक महुआ मोइत्रा के बचाव में एक भी बयान नहीं दिया, बल्कि बयान देने से मना कर दिया। कहा एथिक्स कमेटी की जब रिपोर्ट आ जाएगी उसके बाद हम तय करेंगे क्या एक्शन लेना है। तो ज़्यादा संभावना ये है कि उनको पार्टी से निकाल दिया जाए और इस बात की प्रबल संभावना है कि उनको 2024 लोकसभा चुनाव में टीएमसी का टिकट तो नहीं मिलेगा, कांग्रेस में हो सकता है जा सकती हैं। कांग्रेस में उनके rahulgandhi से और दूसरे कांग्रेस के कई नेताओं से बड़े अच्छे संबंध हैं, लेकिन सवाल ये है कि चुनाव तो बंगाल से ही लड़ना पड़ेगा। तो अगर ममता बनर्जी ने जिसको टिकट नहीं दिया है उसको अगर कांग्रेस पार्टी बंगाल से चुनाव लड़ाएगी तो उसका क्या हश्र होगा, इसका आप अंदाज़ा लगा सकते हैं। तो महुआ मोइत्रा के लिए चारों तरफ से देखिए, पहली बैठक हो चुकी है एथिक्स कमेटी की, उसमें जय अनंत देहाद्रई का बयान हो चुका है, निशिकांत दुबे का बयान हो चुका है। अब 31 अक्टूबर को महुआ मोइत्रा को कमेटी ने बुलाया है। चर्चा ऐसी, मतलब खबरें आ रही हैं, कोई महुआ मोइत्रा की ओर से ऑफिशियल बयान नहीं आया है, शायद वो न जाएं, वो जाती हैं या नहीं जाती हैं उसके बाद कमेटी व्यू लेगी कि उनके खिलाफ क्या एक्शन होगा। और जो इस तरह के अतीत के मामलों को देखें तो उनमें उनमें ज़्यादातर मामलों में यही हुआ है कि सदस्य की सदस्यता चली गई है और महुआ मोइत्रा के सामने भी वही खतरा है। लेकिन खतरा मैंने पहले भी बताया था आपको, इतना इतना ही नहीं है कि उनकी सदस्यता चली जाएगी, ये भी नहीं कि उनको टीएमसी से फिर टिकट नहीं मिलेगा। उनके खिलाफ, क्योंकि जय अनंत ने जो आरोप लगाए हैं उसकी चिट्ठी उन्होंने सीबीआई को भी भेजी है, तो पीसीए में भी उनके खिलाफ एक्शन हो सकता है, यानी प्रिवेंशन ऑफ करप्शन एक्ट में भी। तो इसलिए वो चौतरफा घिरी हुई है और जेल का रास्ता उनके लिए धीरे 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 खुल रहा है, नज़दीक आ रहा है। निर्भर करेगा कि दर्शन हीरानंदानी कितना कोऑपरेट करते हैं, कितना सबूत देते हैं, उसी पर निर्भर करेगा कि महुआ मोइत्रा का पीसीए वाले मामले में उनके खिलाफ आरोप किस तरह के तय होते हैं और क्या सज़ा मिलती है। लेकिन जहां तक सदस्यता के, लोकसभा सदस्यता का मामला है, वो बचा पाना महुआ मोइत्रा के लिए लगभग असंभव नज़र आ रहा है अभी। तो इस अंक में इतना ही। नमस्कार।